उमवतारिने स्री स्वामिनारायनाय नमो नमः स्री सहजानन्दाय नीलकंठाय च नमो नमः स्री गुरुचर्ण कमले भ्यो नमो नमः बोलो स्री स्वामिनारायन भगवान नीजै स्री हरे कृष्ण महराज नीजै स्री घनस्याम महराज नीजै मंदिरमा प्रत्यक्स्विराजमान पियुडा स्री कंस्याम महराज सदा दिव्यरुपे साथे रहेला एवा पुजिपाद गुरुजी महराज ना गुरुजी ना संतो ना खुब वाहला एवा तमाम युवान भक्तों ने खुब वाहल थी जै स्री स्वामी नर्यां लोयाधाम परिवारमा युवान भक्तों ना घडतर माटे आपने युवासभा, युवासभानो सिलेबस, युवासभानी एक्जाम्स, युवासभानी एक्टिविटी आ भदू खुब सरस्रू कर्यों जे पुजिपाद गुरुजी ना आसिर्वात थी अने आपना वहला सर्वे संतो पुज्य रुशी स्वामी, द्यान स्वामी, रसिक स्वामी अबधा संतों ना दाखडा थी पुज्य निसकाम स्वामी निलकंड स्वामी गुजराती मा कथा करता होई छे द्यान स्वामी विगेरे अंग्रेजी मा एच सत्षं एने पीरसी ने तमाम युवान भक्तों यूती भक्तों अमेरिका मा बोन थेला होई एवा भक्तों पन महराज अने मोटा पुरुस एनी मर्जी ने समझी मुक्षना मार ग्यागल वधी सके एवा सरस्मजानों प्रयास करी रहा छे त्यारे आवो आजनी युवासभामा एक अदभूत वात समझवा प्रयत्न करिये युवासभा नुक किर्तन छे मारे स्वामी नरायन भजवारे दुरी जनियाना संगने तजवारे सद्गुरु प्रेमानंद स्वामीनु लखेलू आ किर्तन पुज्यपात गुरुजीनु अती सही प्रियक किर्तन छे गुरुजीना मुखे अनेक वार अनेक स्थले आ किर्तन नी कथा आपने स्रवन करी छे एटले आ किर्तन विसे जाजू विवेचन न करता टुकमा आपने स्रवन करी प्रेमानंद स्वामी कहे छे बस मारे तो स्वामी नरेन बजवारे भगवाननी भूख लागी होई ने येववा किर्तन मा देखाई जे आपनने खावानी भोजननी भूख लागे, दननी भूख लागे, स्त्रीनी भूख लागे, जगतना रंग रुगाननी भूख लागे, भगवाननी बड़ बड़ती भूख जागे ने स्वामी कहे छे मारे तो भगवननों बजन करवो छे महरादने राजी करीलेवा छे पछी भले ए भगवनना बजन मां जे कोई विखन करे ए दुर्जनियाना संगनों त्याग करवो छे मेल्यो सर्वे संसारियो माडी जोवा स्वामी नारैन दाडी संसार ना सगपन मात्र छोड़्या छें प्रेमानंद स्वामी कहे छे पुझ्यपाद गुरुजी एक खुब सरस्विवेचन कर्यू छे दूरीजन या एकले कोण भगवान ना भजन मा आपने विखन करे ए तमाम लोको दूरीजन जे आ संसार ना सगपन ए भूत ना वलगण जेवा जे भूत जेने वलगणे एने हेरान करे यम संसार ना मोटा सगा एज आपे मोटा दगा रे सगपन हरीवर्नू साचू बिजू सर्वे क्षण भंगूर काचू रे सगपन हरीवर्नू साचू वाहला युवानो आपनी जिन्दगीने धन्य बनावा माटे प्रेमानंद स्वामीना आवा पदो आपने गाये समझवा प्रयत्न करिये औने समझीने जीवनमा एवी रिते जीववा माटे जो पगला भरीसूने तो सो टका प्रेम सखी प्रेमानंद स्वामीना प्रेम थी पुरुशत्म नारेन जेवी रिते राजी थयाने एवी ज रिते आपने पन महरादने राजी करी सक्षू मने स्वामी नारेन भावे लोक स्वामीनी कहिने बोलावे स्वामी ना रदैना सब्दो तो जू स्वामी जाने केम कहे छे बस हवे तो मारी चाप पड़ी गई छे लोको मने स्वामी नारणी दासी कहीने बोलावे छे मने स्वामी नारणी ओ कहीने बोलावे छे गणा, सत्संगी, युवान, भक्तो एवा होई एनी चाप पड़ी गई होई क्या तो भगतडों छे आतो लोया धामनों छे आतो स्वामी नारणनों छे वाला भक्तो आपड़ी आवी लोको मस्करी करेने ये तो बहुँ सारू केवाई जगतना जीवने खबर नथी एनेमचे आ मस्करी छे पन एमा तो आपने फावी गया आपने सू छाप पाड़ी छे बस छाप एज पाड़ी छे कि होँ तो मारा महराज नो छो गुणात्यानन स्वामे के द्रड संकल्पा करवो मायानो नथी ओतो महराज नो छो महरे तो महराज ना धाम सुधी जवू छे अक्सरना मुक्तोनी पंग्तिमा बलवू छे न बेशू छे वाटे घाटेने जाता वलता स्वामी नारयन स्रवने सांभलता मुखे स्वामी नारयन गावू लोक लाज थकी नल जाओ अलता चालता एकज रटना भगवान नामनी भगवाननु नाम गाता रटता कदाज कोईकने गमे कोईकने नगमे लोक लाज थकी नल जाओ भगवानना भजनमा आडा आवनारा तत्व स्वामिय बद्धा ले लिताज कया कया दुर्जनियानो संग भगवानना भजनमा विक्षेप करे ये छोडवो पड़े संसारना सगपन भगवानना भजनमा विक्षेप करे येने छोडवो पड़े लोकनी लाज भगवानना भजनमा विक्षेप करे येने पन छोडवी पड़े आ बदू छोडे ने इक्यारे छुटे भगवाने बजवानी भूख जागें केवी भूख बढ़ बरती भूख चार दिवसना उपवास्थया होई अने पछी खावानी भूख लागे केवी भूख जागे येवी भूख बढ़ बढ़ती भूख जागवी जोई गुनात्यानंद स्वामी वातों मा कहे पंडित होई तो जाजा चोपडा भेगा करे बरवाड होई तो जाजा डोर भेगा करे मोटो गराश्य होई तो जाजी जमीन भेगी करे मोटो वेपारी होई तो जाजा रुप्या भेगा करे और कोई ने एम्थतु नथीक चलो एकांतिक थाए अने माहराज नेने मोटा पूर्ष ने जाजा राजी करी लिए चाजा राजी करे देगे जिके वास्ते क्यूं डरत हे गमारा एक माथु नहीं सो सो माथा अप्पा पड़ेने तो पन कापी ने आपी दव अपना पूर्षोतम नार्यन्य हवे न छोड़ू पुजिपात गुरुजीनी कल्यान कणिकानी एक अध्भूत वाद युवानो माटे कायम माटे मार्गदर्षक बने एविवाद छे गुरुजी ये स्रस्वात करी जेनी युवानी सुधरी तेनी संपुर्ण जिन्दगी सुधरी माटे पोतानी युवानीने महराजने सत्पुरुषनी अनुरुत्तिमा लगावी देवी કલ્યાન કણીકા ચોથુ પ્રકરણ 184 નંબરની કણીકા વાદ આને વાદ એગદમ સાચી છે त्रण अवस्था चे बाल्यवस्था युवानवस्था रुद्धवस्था बाल्यवस्था खिल्यावगर्णू फूल चे रुद्धवस्था मुर्जायलू फूल चे योवन युवानी थनगंती तरवराट भरी युवानी चेने एतो सुगंधती मदमदतू पुस्प चे खि लेलू फूल छे आवी जुवानी जीवन मां आजे छे काले नथी खेलिया सुमन आ बाग मां आजे छे काले नथी जुवानी मां आटे कहवाई छे जुवानी एतले के जवानी जवानी ए जवानी ए नथी रहवानी जती जती कानमा केवानी होतो जवानी होतो जवानी पण युवानी नो उप्योग के विरित्य करवो ए आपड़ी नक्की करवानूँचे पुज्यपाद गुरुजी ये सरस्वात करे युवानी ने सुधारी लेवी एमा आखी जिन्दगी सुधरी गई अने युवानी सुधार्वा माटे सुकरवू माटे पोतानी युवानी ने महराज अने सत्पुरुष्णी अनुरुत्तिमा लगावी देवी महराज ने मोटा पुरुष्णी अनुरुत्तिमा रहवो ने ए जुवानी ने सुधार्वानू स्रेष्ठ साधन जे गुणायत्तानन्द स्वामी वातोमा कहे मोटा पुरुष्णी मान कर्म वचने करीने अनुरुत्तिमा रहवू एना जिवी बिजी कोई सेवा न थी आपणे धोत्या उधाडिये छिए हार पेराविये छिए रसोय आपिये छिए अब बद्धी सेवा करिये छिए परन्तु मान कर्म वचने महराज अने मोटा पुरुष्णी अनुरुत्तिमा रहू एना जिवी बिजी कोई स्रेष्ट सादन न थी बिजी कोई मोटी सेवा न थी अरे गोपालांद स्वामी त्यां सुधी कहे अखंड वृत्ति महराज न मते कठण मा कठण सादन थी तेम छता स्वामी कहे छे अखंड वृत्ति राखवी ने एना करता पन अनुरुत्तिमा रहवूने ते कठण छे पोतानु मन सम्पूर्ण दस्टका विष्टका नही सो टका जेने मनने मारीना क्यों होई ने एज मोटा पुरुष्णी अनुरुत्तिमा रही सके कल्यानना मारगे कौन नडे छे आपड़ू मनद नडे छे तमे तपास करो सत्चंगना इतिहास मा जो दादा खाचर सुरा खाचर सिवलाल भाई सेठ गोवर्दन भाई जिना भाई आ बधा नव युवान हताने दादा खाचर निज केटली नानी उमर हतीने उकती युवानी हतीने त्यारे माहराज मेला जे सिवलाल सेठ नव लखो सेठ अन नव युवानी मा भगवानने अर्थे सत्संगने अर्थे किवा खपी जाई तम्या बधा चरित्रों साइंबला खे विश्तार्थी वात नथी करतो नक्की आपने करवानू छे के लादेन जेवु जिवन जिवु छे के लक्षमन जेवु जिवन जिवु छे इतलर जेवु जिवन जिवु छे के हनुमान जी जेवु जिवन जिवु जे रावन जेवु जिवन जिवु छे के राम जेवु हरी भाई को ठारी इनी लखेली आ पंग्ति मने खूब गमे तुही पांडव, तुही कवरव, तुही रावन, तुही राम अपनी तमाम साधना, अपनी तमाम आराधना, अपनी तमाम प्रवरुत्ती एनो सारे एतलोच छे, महनत करीने कुट्येवने काढ़वानी छे, अञे महनत करीने सारे त्येवने स्विकार वानी छे, पाडवानी छे, एतले कि कुसंगनु तत्व खराब तत्व छे, एने मारवानु क आने सारू तत्व छे, एने विक्साह वानु छे, Each and every soul is potentially divine आओ आजे तमने युवानोंने एक सरस्वाद स्वामी विवेकानन्द एटले में कही सकाई हम्मेशा स्वामी विवेकानन्द युवानोंने लक्ष करिने जवातो करता स्वामी जुने चिंतन हतू कि युवान छे एज आद दुन्यानी दिसाने बदली सके एतली ताकाद धरावे जे बालक मां सुसुप्त सकती जे रुद्धो मां मुर्छित सकती जे जयरे युवानों मां जाग्रुत सकती जे स्वामी विवेकानन्द हम्मेशा कहता Arise, awake and stop not till the goal is reached स्वामी विवेकानन्द उपनी सदने वेद निज विशेस वातो करता वेदो नो जे मंत्र छे उत्तिष्ठत जाग्रत प्राप्य वरान निबोधत उठो जागो औने ध्याई प्राप्त नथाई त्या सुदी मंडियाज रहो विवेकानन्द छेने युवानो एकवार वाचवा जोईए विवेकाननन्द जीवन युवानो माटे मार्गदर्शक छे नव युवानीमा एक्स्त्री तरफेनी नजर खेचाए अने पोतानी आखमा मर्चु नाखे धिक्कार छे मारी युवानीने भगवाने मने आख खोटा काम करवा माटे नई सारू काम करवा आपी जे आवा जेना आदर्स विचारो होईने एनुज आउ दिव्य जीवन बने जे आपना वेदो मा उपनी सदो मा पन युवानो विशे खुब सरस्चर चाजे आजे मारे तमने पुझेपाद गुरुजी नी आ वातना सहारे युवानी सुधारी तेने जिंदगी सुधारी केविरी ते सुधार्वी तो भगवान औने मोटा पुरुस्नी अनुरुत्ति मा रहिने सुधार्वी ए युवानी सुं युवानी सुधार्वी एटले सुं आपड़े समझवता पहला उपनी सदमा युवानी व्याख्या केवी सरस करीजे तेत्तरिय उपनी सद आनंद वल्लीमा आठमा अनुवाकमा सा एसा आनंदस्य मिमान्सा भवति वेदोनु पवित्र मंत्र तम्य अत्यारे जोहिसो कोछु टिविनी स्क्रीनु पर युवा स्यात साधु युवा ध्यापकह आसिष्ठो द्रधिष्ठो बलिष्ठह तस्चेयम पृतवी सर्वा वित्तष्य पूर्णास्यात स एको मानुस आनंदह कितला अदभूत सब्दो जे अनौर्थे थयो ते युवान वली साधु येटलिके स्रेष्ठ आच्रन वालो हो जोई सास्त्रन अभ्यासी होई सम्पूर्ण पने निरोगी होई सारीरिक बल्थी सम्पूर्ण होई मनोबल द्रढ होई वली तेनी धनती पूर्ण समगर पुत्वी पोतानीज होई आने एक मनुस्यनो आनंद कहवाई जे उपनी सदना आ मंत्रमा युवान केवो होँ जोई युवास्यात साधू होई सवथी पेला युवान साधू एटले साधू स्वभावनो होई साधू एटले सरल स्वभावनो होई साधू एटले साचा स्वभाव वालो होई अलवित्रो नहीं, नखरा करनारो नहीं, कोईकनु लोई पिनार, कोईकने लुटनार एवो नहीं साधू स्वभावयमा केटलू बधू चिंतन रयुचे, केटलू बधू चिंतन मेवाद करिने स्वामी विवेकानननी आख खोटी जग्याए जाए, मर्चु आँजी दे आपणा सत्संगना पात्रों मा आपणे जानिये छे भक्तरा दादाखाचर नाना आता त्यार्थीज, एककज तानहतु महरादने राजी करवानू अरे भक्तराज सुराखाचर नव्युवान छे, अडधी रात्रे एकांतमा स्त्रिनो योग थाई अने भक्तराज सुराखाचर केवी रिते जाल माथी छटकीने निकलीने जाई अने भगवान स्वामी नरायन एतला राजी थाई, कि अमारा भक्तराज इंद्रियो गढ़ जीती ने आवे जे आनुनाम साधूस्वभाव, जगतना कोई प्रलोभनमा, कोई लालचमा लेवाई नई आवो मजबूत होई, ए साधूस्वभावनो, और एक नानामना जीवनी आगलपन, नम्बर भावे, ये वर्ती सके, येने साधूस्वभाव क्या अमा सरलता पन होई, येमा कठोरता पन होई, आ साधूस्वभाव जे नम्बर बे, युवाद्ध्यापकह, उपनिसद्नो युवाण, वेदोनो युवाण, एतले के वेदीक संस्कृतिने परंपरानो युवाण, अध्यापकह, सास्त्रोनो उंडो अभ्यासी होई एतला माटे तो गुरुजीये प्रेरणा करी, आ युवाण, कोर्स, सिलेबस चालू कर्यो आपना युवाणो, वचना मृत्ना, स्वामीनी वातोना, भक्त चिन्तामणीना अभ्यासु होआ जोई आपनी पासे जो नहीं होई ने, आपनी पासे नहीं होई ने, तो कहवाई छे, अंधारी, कोठरीनी अंदर, क्यां खाडो छे, क्यां टेकरो छे, कोई ने देखातुज नथी ए विरिते सास्त्रनु ग्नान नथी, अने सत्पुरुष्णो समागम नथी, तो ए जीव एक दिवस मोक्षना मार्गे भुलो पडवानो, पडवानो, पडवानो हरी चरित्रामृत सागरमा, सद्गुरु अधारन्द स्वामिये, मोमुक्षु माटे, मोक्षना मार्गे, सवथी साहयक बेवाद छे एक, सत्पुरुष्णो समागम, अने बिजु, सत्षास्त्रनो अभ्यास एतला माटे सारंगपुरुनू वचनामृत अग्यारमू, एमा पन महराजे, सत्पुरुष्ण अने सत्षास्त्रना वचने करीने, वातनी सरुवात एम करी पचि वहीराग्यावे, अति द्रढ ब्रह्मचरिय थाए, अति द्रढ धर्मनिष्टा थाए पर बद्धानु कारण, बेजवस्तू छे, सत्पुरुष्ण नो समागम, अने सत्षास्त्रनो अभ्यास सत्षास्त्र एपन सत्पुरुष्ण समागम अच्छेक प्रकारनो जुना समईमा, गुणात्त्यानन स्वामी बोलता, यह सास्त्र लखातु आजे आपने स्वामिनी वातो वाची एतले गुणातानन स्वामिनो समागम निस्कुलान काविय वाची एतले निस्कुलान स्वामिनो समागम मुक्तानन काविय वाची एतले मुक्तानन स्वामिनो समागम सागरमा केवु सुन्दर द्रष्टान ताइपु जेवी रिते आख होई पन प्रकास नहोई तो नो देखाई प्रकास होई पन आख नहोई तो पन नो देखाई जेवु छे एवु जोवा माटे जाणवा माटे आख पन जोई ए प्रकास पन जोई ए बन नहोई तो जे वस्तू जेवी छेवी देखाई छे एवी जरिते मुख्ष उने सतत सास्त्रणवव अभ्यास अने सारा सत पूरुश्णव समागम अब बन्ने साधन होई ने तो मुख्ष ना मार्गे जेकें जेवू अचेने बध्धू देखावा लागे असाचू अखोटू करवा जेव और न करवा जेव बुलवा जेव न बुलवा जेव बे आंख बे पग जयं चाल्वा माटे जरुरी छे इविरिते मोक्षनामार्गे चाल्वा माटे अब बे साधन दरेक युवानो एक खास करवा एतला माते पांच वस्तु उपनी सद नी अध्भूत छे नंबर एक युवान एच साचो युवान छे साधूस्व भाव होई युवान साचो एच छे नंबर बे युवाद ध्यापक हा सास्त्रनों उंडों अभ्यासी होई नंबर त्रन आसिष्ठ हा हवे उपनी सद एतले के संस्कृत भासा एनो अध्भूत अर्थ छे आसिष्ठ है एतले आसाथी भरेलो होई उत्साही होई आसावादी होई निरास्न होई अन्य आनों बिजोपन अर्थ एवो थाई जे उपनी सदना आचार्यों ये मान्य केरो छे आपड़ा यगनेस भगत ने आर्थ खुब गम से के सारू जमी सकेवो होई हाँ बै सारू जमी सकतो है जके काम करवान इच्छा धरावे ने पात दिवसना उपवास करावे न हाव लबडी गयो डिलो डप थाई गयो होई ये तो पची सुवाद करवे महारा धाम मा तेड़ी जाई तो कोरोना वाइरस थे गयो होई न पची हाँ तमे जोवो तो ना फेफसा चालता न होई ये पची काम करवान उच्छा धरावे उच्छा क्यारे जमे उच्छा हो बलवान आर यह आपना वेदोना केवा सरस्मजाना मंत्रो जे वाला युवानो मारी आप सवने विननती जे युवाननु चित्र केवू सारम सारू होई अपनी सदोई दोरू जे आ मंत्र याद करवो जोए आखो याद नरे तो आपांच वस्तु याद राखवी जोए युवास्याद साधु हु युवाद ध्यापकह आसिष्ट हु आसिष्ट है अटले आसाती भरेलो होई उत्साई होई आसावादी होई हम्मेशा येटलू ज नही औने सारू जमी सके ने पचावी सके येवो होई येटलू ज नहीं द्रढ़िष्ट हु संपुर्ण निरोगी होई जे जमीने पचावी सक्के निरोगी बने अने आबाजो थी खाई नाबाव जाई ये निरोगी ना होई द्रडीष्ठ हा निरोगी होई अने बलीष्ठ हा बढ़वान एकले के इनू मनोबल इनू आत्मबल मजबूत होई आवी जित्ये पांच सदगून ज्यार युवानमा आवेने तेरोगी उपनिस दवद भूत लगे जे युवाननो आनंद केवो होई तस्य यम प्रिथवी सर्वा वित्तस्य पूरणास्या स एको मानुस आनंद ह तेत्तरी उपनिसत आनंद वल्ली येम कहे छे आवा युवान माटे धनती संपुर्ण भरेली प्रिथवी आखी पोतानी प्रिथवी छे आवो येने आनंद अखंड वर्तिया करे एटले के आखी प्रिथवी माँ जेतलो आनंद छेने एतलो अपार आनन एक युवानने पोताना जीवनमा अनुभवाई छे क्यारे आपांच बाबत होई तो स्वामी विवेकानननों एक स्वाप्पनू हतु तम या स्लाइड मा जोही सको चू तुकमा वाचू चू स्वामी विवेकाननने हुए एकले याद करूचू हम्मेसा युवानों विशे वातो करता युवानोंने प्रेरणाप्ता आजे आपना भारत देशना आदरणी वडा प्रधान नरिंदर भाई मोदीजी एपन वारमवार वात करे उझे आरे निरास्थाव उझे आरे हतास्थाव स्वामी विवेकाननी मुर्तिनी आगल बेशू और पांच मिनिटीना मुखू पर जोया करू मने एकली उर्जा प्राप्त थाई जे और एक वारे मने वात करी जे स्वामी विवेकानंद कहे जे युवान के वो होई मुखमंडल ते जस्वी हो वानी ओ जस्वी हो सरीर में सक्ति हो मन में उत्साह हो सदबुद्धी और विवेक हो एक-एक सब्द समझवा जिवा जे रदै में करुणा हो मात्र भुमी पर प्रेम हो इंद्रियो पर निसंयम हो मन जिसका स्थिर हो आत्म विश्वास द्रड हो इच्छा सक्ति प्रबल हो साहसी सुर्वीर हो सिंग जेसा निर्भै हो लक्ष जिसका उचा हो सत्य जिसका इस्वर हो व्यसनों से मुक्त हो जीवन में अनुसासन हो मधूर प्रेम मैं वानी हो संपुर्ण जगत कुटुम्ब हो गुरु जनों पर संबान हो माता पिता पर सद्धा हो मानवी संवेदना हो दीन दुख्यों का मित्र हो सेवा में सदा तत्पर हो इस्वर में भक्ति हो अचल देश भक्ति हो जीवन पूर्ण नेतिक हो चलित्र जिसका सुद्ध हो एसा भारत देश का युवान हो भारत ये संस्कुर्थिना युवान आवा होई आजे भारत माटे कहवाई छे इंडिया इस दे यंगेश्ट कंट्री भारत मा युवानोंने साची दिशा आपपा माटे आपड़ा देशना वड़ाप्रधांती लई आपड़ा देशना तमाम महापूर्षो खुब दाखडों करी रहा छे स्वामी विवेकानन कहेता मने एक नची केता मलेने गिव मी वन नची केता आईसेल टंध वर्ड एक नची केता मलेने आखी दुनियाना नक्साने बदली सकाई जे एक युवानमा अतली उर्जा अतली सक्ती अतलु सामर्थे पड़ु जे उठो जागो धेई प्राप्त न थाई त्यासुदी मंडियाज रहो फरिवार ना क्यारेक युवान भग्तोना प्रवचन मा आपड़े युवानी मा केवी केवी क्रांती आधुनिक समयमा और प्राचिन समयमा थाईचेने करी छे युवानमा टे कसु असंभव नथी एक नानी कवीता वाची संबळाव तुमने कवीता एतला माटे बहुँ सिखवाडी जाई विकवीता जे आजनी वास्तविक्ता पण छे अने मर्मने व्यंग्य पण छेंदर आजनो युवान केटलो ढ़ीलो केटलो नमालो केटलो निर्बाल मारे सब्दन न बोलुवा जो ये पन माफ कर जो एकदम नपुन्सक थाईने जिवेचे दिल पुछेचे मारू अरे दोस्त तु क्या जाईचे जरना नजरतो नाख आँख सामे कबर देखाईचे अकविताना सब्दो जो समझाईन तो काम थाईचे जयनी दिशा खोटी होईने इनी दसा हम्मेसा खराबज थाई समझवाजे विवाद छे दिशा जे खोटी लेशेने इनी दसा हम्मेसा भुंडिज थवानी माटे युवानो भगवाने सक्तिया पीचे बलाय पूछे, बुद्धिया पीचे पन सेना माटे आपड़ू अने बिजानू भलू था येना माटे केटलू सरस कोई लख्यू छे कि दर्यक वस्तु मानस ने मली सके जो मानस पूरुसार्थी बने तो वने निर्बाळ अन निरास मानस ने आद दुनिया मा कस्सुज मलतू न थी उत्साहो बलवान आर्यह एतला माटे आ जगतमा महानमा महान तत्व छे ये मानू एक तत्व छे उत्साह आसावादी बनिये पन साची दिशामा आद दिशा उपर्णो व्यंग्य छे आपनी दिशा साची होई आक थी जोवानी दिशा साची होई कान्थी साम्भलवानी दिशा साची होई वानी थी बोलुवानी दिशा साची होई वाहला युवानो जोयुने तमे खोटा नखरा, खोटा लफरा, खोटी वातो, खोटु वर्तन आप बद्धा थी बचवानी बहुत जरूर जे सारू काम करवापन सक्ति जोई एने खोटू करवापन सक्ति जोई दुरभाग गये छे के सक्ति मल्यापची मुट्टा भगना खोटा रस्तेज आगलवदे जे दिल पूछे छे मारू अरे दोस्त तु क्या जाई जे जरा नजरतो नाक आक सामेज कबर देखाई जे ना व्यहवार सचवाई छे ना तहवार सचवाई छे दिवाली होई के होली बधू ओफिस माज उजवाई छे आ बधू तो ठीक हतू बण हद तो त्या थाई छे लगनानी कंकोतरी मले त्यारे स्रीमंत मा मांड जवाई छे आ जिनो मानस एटलो बदो बीजी बीजी ने बीजी थतो जाई छे भजन माटे सेवा माटे परिवार माटे पोताना स्वास्थ्य माटे के माता पिता माटे के समाज माटे कोई ने टाइम अज नथी आ युवानीनू साचु चित्र नथी अमना सायम भुणतमे उपनी सद्नो युवान केवो होई पांच आकडानो पगार छे पन पोताना माटे पांच मिनिट पन क्या वपराई छे बस फेस्बुक औने याहू परत जाने बदी लागणियों वेचाई छे पत्निनों फोन बे मिनिट मा कपाई छे पन क्लाइंटनो कोल क्या कपाई छे फोन भुग भरी चे मित्रो थी पन कोई नाई घरे क्या जवाई छे अवे तो गरना प्रसंगो पन आफ डेमा उजवाई छे कोई ने खबर नती आरस्तो क्या जाई छे, थाकेला छे बधा छताई लोको चालता जाई छे, सुन लख्यू छे, जो आ मर्म, आ व्यंग, आ कठार, कठाक्स समझाई जाई जाई ने, काम थी जाई, कोईक ने सामे रुपिया, तो कोईक ने डोलर देखाई छे, बस आना माटे दोड़धाम छेने, कोईक ने सामे रुपिया, तो कोईक ने डोलर देखाई छे, तमेज कहो मित्रो, सुन आने जिन्दगी कहवाई छे, दिल पुछे छे मारू अरे दोस्त तु क्या जाई छे जरा नजर तो नाख आक सामेज कबर देखाई छे साचो युवान अंतर द्रष्टी वालो होई सत्यने असत्यना विवेक वालो होई साचो ने खोटू ओलखी सके येवो होई येने खोटू लागे येने खबर पड़ी जे खोटू छे एक सेकन मा त्यांथी पाचो वली सके आओ युवान होई आओ सावधान होई अने आओ सावधान जे युवान होई ने एमा थीज कोईक स्वामी विवेकानंद बने एमा थीज कोईक दादा खाचर के सुरा खाचर ब अरे येमा थीज कोईक मुक्तानंद स्वामी के गोपालंद स्वामी जिवा महा पुरुसों बने। पुज्यपात गुरुजी अध्भुत बात करी। जेनी युवानी सुधरी जेनी जिन्दगी सुधरी। एना माटे बस जाजू समझाए नसमझाए महाराजने मुटा पुरुस्नी अनुरुत्ति मा रहवानु सखी लिए। अनुरुत्ति येटले आगनामा रहवानु सिखी लिए। आपने नसमझाए तेरे पुछी लिए। पची जेम किदू हैं करिये। एक सरस वात छे। अनुरुत्ति येटले सुँ, अनुरुत्ति मा रहू येटले केवीरिते रहू केम खबर पड़े। आनुरुत्ति येटले संगेडिया मांगरोल गामना खुब सारा आरी भक्त आता। महराजे पोते पोताना मुखे आवात कही छे, सिले बस मा छे, तमे वाची हसे, पन सार रूपे मारे जे वात समझावी छे, ते वात अध्भूत छे। आनंजी भाई संगेडिया, एन एकवार महराजे कहिऊ। महराज कहे छे, क्या आनंजी भाईने विमुख करो, सत्संग्ति दूर करो, मंदिर मा नववा देशो, कारण के तेने धर्ममा गोबरू वर्तियु जे, एकले के धर्ममा भंग करियो जे, भगवाननी आगनानों लोप करियो जे। आवी दिते महराजे, एमने तरचोडी सत्संग्ति दूर करिया, अने परिक्षाली दी, अने महराजे कहिऊ तु सत्संग्मा ना आउतो, मंदिर मा पन ना आउतो, अरी भगतो उता जे गामना मांगरोलना गोबर्धन भाई, मेक जिया दीक एमने पन कहिवर्यावू, के नहीं, त्यारे आनिजी भाई एक नव्युवान भगवान स्रीरिणा भगतो हता, पन केवा निर्मानी हता, केवा निस्कपट हता, केवा निखालस हता, महराज पासे हाद जोड़ीने विननती करवाला गया, एमने महराज, महराथी सत्संग्मिना ना आइ रह वाई, अफि तमें जे प्राइस्चीत आपसो तेहुं करीश। माराती के भूल थाई छे ये भूल नो तमें जे दंड आपसो ते स्विकारीश। परन तु सत्संग थी मने दूर न करो। सत्संग विना माराती रहवासे नहीं। जेनू जीवन निर्मानी होई और जेनू जीवन निस्कपट होई ये भगवन ने राजी करी सके। और आ बनने सत्गुण नोपन परसपर संबंध चे निर्मानी होई ने ये ज निस्कपट बनी सके। और निस्कपट होई ने ये ज निर्मानी रही सके। जे मानी होई ये ने तो एम होई जेवु छेवु जो जहाँ पाड़ी देश स्विकारी लेश के कही दैश तो बदा मने निची नजर थी जो से इतो कपट एतलो बदू लैन फरतो होई एतला माटे तो मान येनो परिवार छे येमा क्रोध कपट इर्ष्या अदेखाई आ बदो मान नो परिवार छे अरे वचनामरूत गडपूर प्रतमनू अठावनमू एतला माटे तो कहियू जे निस्कपट थाईने भगवानने भगवानना संतनो गुलाम थाईने रहे तेने भगवानने भगवानना संतनो अत्ती सई मोटो राजीपो मले और जेने अत्ती मोटो राजीपो मले ने येनी अनंत जन्मनी ये कसर होईने पुर्व जन्मना जिये मलीन प्रारब्ध होईने एपने ना टली जाए कितली मोटी प्राप्ती छे मोटा पुरुषने राजी करवा माटेनु सेष्ट साधन एटले के निर्मानी पणू अने निसकपट पणू अन्तर कपट मेटके अपना लेवनकू मन दीजिये संत समागम कीजे आपने रोज गाईये छी भगवानने तन आपी सकाई भगवानने धन आपी सकाई पन भगवानने संतने मन अरपन करवूने यतली के मनमा जेवु छेवु कही देवूने मननू पन पाप न राखूने ने अगल अखूब मूटी वाद छे आवाजे युवान होईने कि जे तनमा तो पाप न आववा दे परंतु मनमा पन पाप न पेश्वा दे एना उपर महराज राजी थाई निस्कपट बनी मिरमानी बनी करगरवा लाग्या महराजी छेवटे कईऊ सारू तमे आवए अरी भक्तो ना पगरखा पेड़ावे त्याँ बेश्चो पगरखा साफ करजो मंदिर मा ना आवता अरी भक्तो ने कहिऊ आ गम्य त्यारे मंदिर थी नजीकावे हाड हाड कुत्राने अपड़े हड हड करियाने कुत्रानी जेम यहनो तिरसकार करजो अनादर करजो यहनो दिकार करजो यहने पेशवान देता आम महराजे कहिऊ महराज तो विच्रण मा गया आनन जी भाई ने जे सामे मले हट बधा तिरस्कार करवा ला गया भगवान ने आवियागना पाळवानी होए तो आपने बदा है पालिय है पन जियने आ आगना सामेना पक्से पाळवानी चानजी भाई ने येनी केटली उची समझण के हुआइ येनू केटलू निर्मानी पणू केहवाई येनो केतलो निस्कपट भाव केहवाई विच्रन करीने महाराज पाचाविया बदा भग्त दर्सन करवाविया छे आनजी बै दूर बेठा छे महाराज जोयू बदा आरी भग्त त्यांती निकले ये नजीकाविन पगे लागवा जाई हट करीन येने अपमान करे महाराज जोयू आउँ अपमान थाई चे तेम छता येने रहंच मात्र सत्संगी नो अमारो के कोई नो अभावावतो न थी धन्य चे धन्य चे महाराज बोलाविया पेटी पडिया राजी पोदर्साईवो अने कहियू आनंजी भाई तमारा घरवाळा पूर्वे मारगी पंथमा आता कणो दुराचार करियो हतो कुत्रानो देह स्वान एटले कुत्रानो देह लेवो पड़े एवाकु कर्मो हता परंतु अमारो हरी भगत कुत्रानो देह लही अने दुखी थाई अमने क्यम गमे एटले तमारा आवा कुच्छित कर्मों ने टालवा माटे अमे आपरिक्षा करी हती तमे माँ पास थया तमारा बद्धा कुच्छित कर्म अवे बाली गया अतली मोटी महराजे दया करी तमे जोई सको छो अनादर करियो तिरसकार करियो तोपन महराज के मोटा पुरुस्थिक संतो भुक्तो थी दूर न थया आने खरू हेत केवाई वचना मुरुत्मा महराज कहे पांच खासडा मारेने तोपन भगवानने संतना संग माँ पड़ियो रहे पड़ियो रहे आवो अपमान केरू हड कुत्री हड कुत्री कराईवो तोपन सत्संग निंदर पड़िया रहे एतलुज नही समय जता आनंजी भायना घरमा मान मान अन्न वस्त्र मली रहे खावानू मली रहे आवी कार्मी गरीबी आवी विचार करियो चालो मुंबई जहिए त्यां बेपैसा कमाईशू एक सारा दीवसो जोवा मलचे मुंबई जहवा तयार थेया वली थयुक चालो महराडने जान करी आगना लेलिये दर्सन करीये आसिरवाद लेए भगवाननो भक्त येचे जहकं करेने भगवाननी आगना थी मोटा पुरुस नी आगना थी करे आपना युवाननो जहकं सांबली रहा छेने येमने पन नानी एकलीज विननती तमारा जिवनमा जहकं कारिये करोने पुझ्जिपात गुरुजी आपने जानियेचे केवा मोटा एकांतिक ब्रह्मनिष्ट सत्पुरुष जे आवा संतनी आगना लईन करिये संत बोले ते भेडो हुँ बोलूरे संतना वचनमा भगवानना वचन जे यहाँ पाडे एमा पन आपड़ु सारू छे अने कदाच ना पाडे ने एमा पन आपड़ु सारू होई जे आनंजी भाई बद्धू तयार करी मुंबई जवा निकला महराज नासिरवाद लिवा आएवा महराज ये कईयू अजी आनंजी भाई पुझे पेला कि आनंजी भाई अमे सवारेचिने निकलता आता त्याक पूरू समने मिलो अमे पुझे तो कोण छे त्यारे एम बोल्यो हूं तो आनंजी भाई नू प्रारव्द छु मेने पुझे अरे तु क्या जाई छे तो कि हूं मुंबई जाऊचु सामाटे आनन जी मुंबई जवा निकलो छे तो हुं मुंबई जाव एना माटे खोरी जार तयार राखु एटला माटे मुंबई जाव छुँ आनंजी भाय के अरे महराज आ खोरी जार थी थाके ने हुँ मुंबई जाऊचु तो त्या पन मारा माटे खोरी जार तैयार अशे तमारू प्रारद्द में जोयू ये मुंबई जैर ये छे तमें गाम बदल सो स्थान बदल सो येमा के प्रारद्द नती बदल लावानू अध्धा संकल्प पड़ता मुकी दिधा आगनामा रहिया जोयो तमे अनुरूत्ती पाली महराजने बदी बीना संभलावी महराज आवु दुख बढ़ियो छे पेटनो खाडो मानमान पुराय आवी परिस्तिती धाई छे सुं करिये महराज अस्ता-अस्ता कहियो क्या आनंज तमने कई सारू गडतावले इंडोलो छे खाड चे आव बनावतावले आ महराज एक साराम सारो तमारी जेतली कारी गरी होय बद्दी वापरी हिंडोला खाट बनावो सरस्मजानी हिंडोला खाटती यार थै आनन जी भाईनेती एम हतु के महराज न्यापीस महराज राजी थसे महराजी कहिए आ हिंडोला खाट मांगरोलना राजा वजुरुद्धिन छे नवाब एमने तमे आपो अने सांबलो नवाब तमने पुच्छे आनी किम्मत सुआपू केतला पैसा आपू पैसा न लेशो बो आगरह करे के कैंक मागो त्यारे तमे के जोक सारू थोड़ी जमीन आपो अने क्या नी जमीन तो तमे के जोक आ जग्या नी आ जग्या मने आपी दो तमारा घर नी नजीक નીય જમીન છે નેતલી માગ જો મહારાજ કહ્યો હતું એ પ્રમાને આગના મારહીને અણોરુત્તી મારહીને इन रोडा खाट सारी बनावी, पेली आगनापाली, मुंबैी जवानु टायलू ए आगनापाली, इन रोडा खाट बनावी ए आगनापाली, मजुरुदिन सहेबने आपी ए आगनापाली, गरीब छिये दोईला दिवस चाली रहाजे तेम छता राजा पासे बिजी कोई आसान रागी गर्नी बाजुमा जमी नती एनी जासा रागी लालचमा लोबाया नहीं कोई पन जिग्याए महाराजे कहिऊ सुथ थयू महाराज तमे कहिऊ होतु ये प्रमानित बद्धु थयू एने मने घणू कईू मेक इदू आ हिन्रोडानू कोई मुल्य लेवानू नथी एने अतियाग्रह करियो मेकवि मारा जग्गरनी वाजुनी नजीक जग्याँ छे आतली जग्या मने आपी दे ए जमीन एने मने आपी महाराज केवे खोदवानू सरू करो आने खोदवानू सरू करो आने खोद्ता खोद्ता येनी अंदर थी अपार धन निकलू सोना महरो निकली पची तो घणिवधी कथावो चे तमें जानो छो प्रणानो सार एटलोच छे के भगवाननी आगना पाली दुखमा पन पाली सुखमा पन पाली भगवाननी आगना माज सुख छे, सांती छे, क्यारेक आपनने लागे दुख छे, पनी थोड़ा समय पूर्तु होई अने आपने आपनू मन्नु धारू करी सुख मेलवा जये, इक्षणिक सुख मले अने पाचल मोट्टु दुखावे जे माटे युवानी सुख दर्वानो स्रेष्ट मार्ग महराज मोटा पूरुषनी मरजी मारईये अने आपना युवान जिवनने हमना जेम उपनी सदनी वात आपने पाच वस्तु श्रवन करी पाचे पाच वस्तु द्यानमाले जो आपनो साधो सभाव बने, सास्त्र नो खुब सारो आपने अभ्यास करीए आसावान आपने बनिये, सरीर आपनु तंदु रस्त बने, मन आपनु हम्मेसा मजबूत, मक्कम औने द्रध बने आ पाँच उपनी सद्नी वाद याद राखी आपने युवानीने धन्य बनावी महराज, मोटापुरूस, संतो अने भक्तो एने राजी करवा माटेनू स्रेष्ट माध्यम बनावी देए महराजेम कहे चे वचना मुरुत्मा आ मानस ना देहेकरने नथा येवू सूँँ छे जिना भाय येना जेवू दिव्य जीवन आपने जिवी सक्किये ची तो आओ भक्तो आपने या युवासभानी यात्रा येमा आपने एक कदम आगलवध्वा प्रेत्न करिये बलो घनस्याम महराजनी जै श्रीपतिम स्रेधरं सर्वदेवेश्वरं भक्तिधर मात्मजं वासुदेवं हरे माधवं केशवं कामदं कारणं स्वामिना रायनं नीलकंठं भजे